दिन प्रतिदिन के स्तर पे Current Affairs के हम उन टॉपिक को पढ़ रहे हैं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड हैं, परीक्षा में आपके पूछे जाने की सबसे महत्वपूर्ण संभावना है। प्रारंभिक परीक्षा और साथ ही मुख्य परीक्षा से जुड़े हुए विषय वस्तुओं को, टॉपिक को यहाँ पर हम छूते हैं। तो तथ्यात्मक तौर पे मैं आपको एक Current Affairs में वही चीज़ें बताता हूँ जो कि एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में आएंगी। इसलिए जितना मैं आपको बता रहा हूँ उस पर भरोसा रखिए और आगामी समय में बस आप सारे Current Affairs का आपके पास नोट्स होना चाहिए, जिस टाइप में पूरा का पूरा नोट्स बनवा रहा हूँ, और इसको रिवाइज करते जाना। गारंटेड बोलता हूँ, बहुत शानदार आप जो है प्रदर्शन करके आओगे Current Affairs में। ठीक है, चलिए तो आज के अंक में सबसे पहला Current Affairs है ग्लोबल बौद्धिस्ट समिट। पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 में आयोजित हुआ। कब आयोजित हुआ? 20 से 21 अप्रैल 2023 को। ठीक है, ये क्या है? पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन, पहला वैश्विक बौद्ध शिखर, एक समय बौद्ध संगतियों के बारे में पढ़ते थे, अब वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन की बात हो गई है। तो अब ये स्टार्ट हुआ है, ये चूंकि फर्स्ट टाइम था तो ये 20 से 21 अप्रैल आपका आयोजित हुआ है। ठीक है, तो अब ये कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये आयोजित हुआ है नई दिल्ली में, नई दिल्ली में आयोजित हुआ है आपका, ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। तो पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन आपका आयोजित हुआ है नई दिल्ली में। अब ये जो है किसके द्वारा करवाया गया है? भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के द्वारा करवाया गया है। ठीक है, संस्कृति मंत्रालय और साथ ही अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ, ये दो संस्थाएं हैं, दोनों के सहयोग से पूरा का पूरा करवाया गया है। इसका उद्घाटन स्वयं भारत के प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया। ठीक है, तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया इस पूरे के पूरे सम्मेलन का। ठीक है, इसमें लगभग 171 विदेशी प्रतिनिधि सम्मिलित हुए। कितने? 171 विदेशी प्रतिनिधि सम्मिलित हुए। साथ ही लगभग 150 भारतीय, मतलब 150 प्रतिनिधियों ने बौद्ध संगठन के 150, तो 171 विदेशी प्रतिनिधि, विदेशी प्रतिनिधि और 150 आपके ये बौद्ध प्रतिनिधि, बौद्ध प्रतिनिधि सम्मिलित हुए हैं। ठीक है, तो 171 विदेशी प्रतिनिधि, 150 आपके बौद्ध प्रतिनिधि इसमें सम्मिलित हुए हैं। ठीक है, स्पष्ट है। तो ये आपको ध्यान रखना है, पहला वैश्विक बौद्धिस्ट शिखर सम्मेलन हुआ है और ये एक तरीके से आप सोचिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ओवरऑल आपको पता है कि इससे बौद्ध धर्म जो है एक बार आपका जो है चर्चा में बहुत ज़्यादा आ जाएगा और बौद्धिज्म से जुड़े हुए चीज़ों को लेकर के भी आपको पढ़ना चाहिए। मैं इसको आने वाले समय पे जीएस के साथ जोड़ करके भी पढ़ाऊंगा। तो बौद्ध धर्म को लेकर के मैंने बौद्ध संगतियां वगैरह पढ़ाई हैं, क्लास में मैंने डिटेल में पढ़ाया है, तो एक बार बौद्ध धर्म आपको पढ़ना है। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ें थी, क्या-क्या चर्चा किए गए। सबसे पहले बौद्ध धर्म के बारे में चर्चा हुई, बौद्ध धर्म के जो सिद्धांत है उसके बारे में चर्चा हुई, जैसे कि शांति, अहिंसा, इन सब के बारे में। साथ ही जो है नालंदा बौद्ध परंपरा के संरक्षण हेतु चर्चा हुई इसमें कि नालंदा जो आपका है इसकी बौद्ध परंपरा को संरक्षित करना है। बौद्ध धर्म के साथ साथ पर्यावरण में जो इस समय संकट चल रहा है, स्वास्थ्य में संकट चल रहा है, इन सभी समस्याओं के समाधान को लेकर के भी इसमें चर्चा हुई। और साथ ही महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए जितने भी विरासत स्थल है उन सब के संरक्षण को लेकर के भी चर्चा हुई। तो चार बिंदु चर्चा में रहे। पहला बौद्ध धर्म में और साथ ही पर्यावरण संकट, स्वास्थ्य, इन सभी चीजों को लेकर डिस्कशन हुआ, यानी एनवायरनमेंट जो वर्तमान की समस्याएं हैं उनके समाधान में बौद्ध धर्म। दूसरा बौद्ध संघ, बौद्ध धर्म और शांति को लेकर के, जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे देखिए युद्ध चल रहे हैं, है ना, तो बौद्ध धर्म और शांति को लेकर के चर्चा हुई। तीसरा नालंदा बौद्ध परंपरा को फिर से जीवंत बनाने की बात हुई। और चौथा बौद्ध धर्म में तीर्थ यात्रा, जीवंत विरासत और महात्मा बुद्ध के अवशेषों को लेकर के चर्चा हुई। तो ये चार प्रमुख चर्चाएं जो है इसमें आपकी हुई हैं। तो इसमें दलाई लामा भी आपके सम्मिलित थे, ठीक है, जो बौद्ध धर्म में धार्मिक गुरु प्रमुख हैं, आप ये देख सकते हैं दलाई लामा जी, भारत के प्रधानमंत्री जी को द्वारा उद्घाटन किया गया था। तो 171 विदेशी प्रतिनिधि आपके सम्मिलित हुए हैं और साथ ही आपके ये 150 जो है बौद्ध प्रतिनिधि सम्मिलित हुए हैं। स्पष्ट है, Current Affairs वाला क्लियर है सभी को। ग्लोबल बौद्धिस्ट समिट, ठीक है, ध्यान रखना है, ठीक है। ये नई दिल्ली में आयोजित हुई, 20 से 21 अप्रैल 2023 को आयोजित हुई, पिछले महीने आयोजित हुई है आपकी। संस्कृति मंत्रालय और अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के सहयोग से हुई आपकी ये, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उद्घाटन किया गया, ठीक है, स्पष्ट है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला चलते हैं। ये आप देख सकते हैं इसमें आपके जो है काफी सारे जो बीजेपी से जुड़े हुए लोग थे यार, नेताओं से, नेता भी काफी सारे राजनेता भी सम्मिलित हुए थे। अगला चलते हैं, एक ये रिपोर्ट आई है आपकी हालिया, बिल्कुल ताजा ताजा रिपोर्ट आई है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक आ चुका है आपका, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक।
2023। अब आपको पता है ये किस लिए होगा, ठीक है। इसका जो है ये अभी 3 मई को जारी किया गया है, तो बिल्कुल लेटेस्ट डेटा है। 3 मई 2023 को जारी हुआ है आपका ये, ठीक है। इसको जारी करने वाली संस्था का नाम है, फ्रांस की एक संस्था है reporters without borders. Reporters without borders एक संस्था है फ्रांस की, reporters without border, without border, ये संस्था के द्वारा इसको जारी किया गया। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर द्वारा संस्था के द्वारा इसको जारी किया गया। 3 मई 2023 को ये जारी किया गया और ये फ्रांस की एक संस्था है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, उसके द्वारा जारी किया गया। टोटल इसमें 180 कंट्री थे, कितने 180 देश इसमें टोटल के टोटल थे। अब इसमें बात यह है कि भाई टॉप में कौन है और भारत की क्या स्थिति है, ठीक है। तो टॉप में आपका नॉर्वे है, वही कंट्री नॉर्वे, आइसलैंड, डेनमार्क, यही जो आपके रहते हैं नंबर 1 पे। प्रेस स्वतंत्रता यानी मीडिया की स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है, ठीक है। नॉर्वे नंबर 2 आपका नॉर्वे, आइसलैंड, फिर डेनमार्क, आइसलैंड, आइसलैंड और फिर है नंबर 3 में डेनमार्क। ये तो आपके टॉप 3 हैं। तो फिर आपके मन में तुरंत प्रयास होता है कि भाई भारत की स्थिति क्या है, बहुत बुरी है, बहुत ज़्यादा बुरी। 180 देशों में भारत की स्थिति 161वीं है। भारत की स्थिति क्या है, भारत है आपका, ये देख सकते हैं आप, हाँ, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 आ चुका है। ये कब आया है आपका, 3 मई को आया है, ठीक है। भारत की 2023 में स्थिति 161वीं है, 161। अब आप सोच सकते हैं कितना बुरा हाल है। <laughs> हमारे यहाँ पे प्रेस की आज़ादी को लेकर के मुद्दा तो है। यहाँ पे देखिए, देखो मेरा तो एक मतलब मुझे ये चीज़ समझ में आ रही है कि आने वाला समय ऐसा भी होगा कि जो मीडिया है ना आपकी, जिसको लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहते हैं, जल्दी जो है, चूंकि मीडिया के बारे में इतनी सारी चीज़ें लगती हैं, बायस्ड भी होती है मीडिया, बहुत मामलों में ये आरोप प्रत्यारोप लगते हैं। जल्दी जिस तरीके से सोशल मीडिया अब इसको जो है कवर कर लेगी, सोशल मीडिया ने बहुत बड़ा चेंज किया भी है, है ना। मेन स्ट्रीम मीडिया के कितने सारे चैनल सब सोशल मीडिया के द्वारा ऑपरेटेड हो रहे हैं और सोशल मीडिया के साथ साथ जो एजुकेशन का प्रभाव बढ़ रहा है वो जो है इसको कवर करने का प्रयास करेगा, ठीक है। तो एक सौ इकसठवें नंबर पे भारत है, नंबर एक पे नॉर्वे, फिर आइसलैंड, फिर डेनमार्क आपका है। लास्ट में देखिए बहरीन, क्यूबा। अब हमारी हालत कौन सी अच्छी है, ठीक है। तो ये तीन मई को आपका जारी हुआ, 180 देश, संस्करण इक्कीसवां जारी करता है reporters without border, Paris France की ये संस्था है, ठीक है। तो एक सौ इकसठवें नंबर पे हैं हम, कितने पे हैं? एक सौ इकसठवें नंबर पे। क्लियर है, स्पष्ट है ये वाला Current Affairs भी? हाँ चलो अगला चले, नेक्स्ट। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण डेटा आपके सामने लेकर के आ रहा हूं। नेक्स्ट डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला डेटा आपका क्या है? अगला डेटा है विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां। मिलिट्री में कितना पैसा कौन खर्च कर रहा है, कौन सा देश जो है मिलिट्री में कितना पैसा खर्च कर रहा है, इसको लेकर के भी एक रिपोर्ट आती है। विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां, विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां 2022 की रिपोर्ट आई है। ये एक रिपोर्ट ये भी आई है, अभी हाल ही में आई है रिपोर्ट ये आपकी। अब ये रिपोर्ट जो है इसके तहत बताया गया है कि विश्व में कितना पैसा सेना में खर्चा कौन सा देश करता है। अभी हम भारत में आएंगे। यह अप्रैल 2023 में रिपोर्ट आपकी जारी की गई। जारी करने वाली संस्था है Stockholm International Peace Research Institute, Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI बोलते हैं इसको, ठीक है। इस संस्था के द्वारा इसको जारी किया गया, Stockholm International Peace Research Institute, ठीक है। इस संस्थान के द्वारा इसको जारी किया गया, ठीक है, जारी करता यह है। अब इस रिपोर्ट के अनुसार क्या-क्या बातें की गई हैं। सबसे पहले इनके द्वारा बात की गई है कि जो 10 वर्ष हैं, 2013 से लेकर 2022 के दशक में 10 सालों में 19% की वृद्धि हुई है, टोटल 19% की वृद्धि, 19% की वृद्धि हुई है। 10 सालों में सेना में खर्च करने की प्रवृत्ति जो है लगभग जो है आपकी 10% बढ़ी, वो 19% बढ़ी है देशों में, ठीक है। अब जो है इसमें नंबर एक जो सबसे ज्यादा मिलिट्री में पैसा खर्चा करता है, आप सभी जानते हैं, वो है अमेरिका। दबादब पैसा खर्च करता है। नंबर एक पे है यूएसए, सबसे ज्यादा पैसा करता है यूएसए। नंबर दो पे कौन होगा? नंबर दो पे है चीन, चीन। नंबर तीन पे है रूस, और चौथे नंबर पे हम कोई कम नहीं है, हम भी हैं चौथे नंबर पे। तो भारत फोर्थ नंबर पे आपका स्टैब्लिश है पैसा खर्च करने में। यदि मैं एक बार थोड़ा सा रफली आपको डेटा बताऊं कि कितना जीडीपी का ये लोग खर्च कर रहे हैं, पहले पहले मैं आपको बता रहा हूं कि टोटल कितने बिलियन डॉलर खर्च हो रहे हैं। तो यूएस आपका सबसे ज्यादा करता है। अब आप देखेंगे तो बिल्कुल इतना पैसा कोई नहीं खर्च करता जितना यूएस पैसा खर्च करता है वर्ल्ड की अपनी मिलिट्री को मजबूत करने में। 877 बिलियन डॉलर खर्च करता है। वैसे इसकी जीडीपी का आकार भी बड़ा है, लेकिन बहुत ज्यादा पैसा खर्च होता है, ठीक है। चीन की बात करें तो ची, चीन जो है दो सौ बानवे बिलियन डॉलर खर्च करता है, बिलियन डॉलर, बिलियन डॉलर, ठीक है। और रूस की बात करें तो रूस जो है छियासी दशमलव चार बिलियन डॉलर। और हमारे देश भारत की बात करें तो हम भी हैं इक्यासी दशमलव चार, इक्यासी दशमलव चार बिलियन डॉलर। यदि हम जीडीपी के अनुपात की बात करें कि जीडीपी के कुल अनुपात का कितना है खर्च करते हैं, तो जीडीपी के अनुपात का प्रतिशत निकालें तो टोटल तीन दशमलव पांच प्रतिशत ये खर्च कर रहा है अपने जीडीपी का। इसका जीडीपी का आकार भी बढ़ा है, लगभग बीस ट्रिलियन से बड़ी जीडीपी है आपकी। चीन की जो है लगभग पंद्रह ट्रिलियन के आसपास जीडीपी है, तो ये टोटल अपनी जीडीपी का केवल one point four percent, one point six percent use करता है। रूस की जीडीपी बहुत ज़्यादा नहीं है तो फोर पॉइंट वन परसेंट रूस यूज करता है। और यदि हम भारत की बात करें तो टू पॉइंट फोर परसेंट हम अपनी सेना में खर्च करते हैं, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो है ये पैसा खर्च करने की बात है। इसके बाद देखो भारत के बाद सऊदी अरब का नंबर आता है। अब आप सोच रहे होंगे सर पाकिस्तान का बता दो, उसका आता पता नहीं है कितना खर्च करता है, बहुत ज़्यादा उसके पास है ही नहीं। पहले तो अपनी व्यवस्था करे वहाँ पे नागरिकों की, पर मिलिट्री में पाकिस्तान भी खूब खर्च करता है, पर टॉप टेन में नाम नहीं है उसका, ठीक है। तो ये सोचिए कि मिलिट्री पे विश्व सैन्य मतलब सेना पे खर्च करने वालों में सबसे नंबर एक पे अमेरिका है, आसपास भी कोई नहीं उसके टिकता है, इतना पैसा वो खर्च कर रहा है अपनी सेना पे। और तभी तो आपको देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कितना बवाल मचाए हुए है, इतना पैसा खर्च करता है और हर जगह बवाल मचा के रखा हुआ है इसने, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ये Current Affairs का टॉपिक है। तो पहला टॉपिक आपका ये वाला हो गया, विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां, ठीक है। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को? स्पष्ट है कि नहीं स्पष्ट है? क्लियर है ना सभी को, स्पष्ट है कि नहीं है? एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दिया करो। हाँ, टॉपिक जैसे ही क्लियर होता है एक बार कमेंट बताओ, डन होता जा रहा है तो एक बार थम्स अप कर दो या कुछ भी कर दो। देखिए एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है आपका स्किल हब पोर्टल। एक नया पोर्टल जो है डेवलप किया गया है, new India new opportunity, launch new skill hub portal. आपका एक पोर्टल जारी किया गया है जिसका नाम है स्किल हब पोर्टल।
स्किल हब पोर्टल जारी किया गया है आपका, ठीक है। अब ये पोर्टल जो है 25 मार्च 2023 को जारी किया गया है। कब? 25 मार्च 2023 को जारी किया गया है, ठीक है। कब जारी किया गया है? 25 मार्च 2023 को। कहां जारी किया गया है? बंगलुरु में, बंगलुरु में, कर्नाटक में पड़ता है ये, बंगलुरु कर्नाटक में ये जारी किया गया है आपका, ठीक है। किसने जारी किया है? कौशल विकास और उद्यमिता इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर के द्वारा जारी किया गया है। जो हमारा कौशल स्किल डेवलपमेंट और उद्यमिता इलेक्ट्रॉनिक आईटी मंत्रालय है उसके द्वारा इसको जारी किया गया है, ठीक है। अब ये किस लिए जारी किया गया है, इसका अल्टीमेट पर्पस क्या है? चूंकि नाम ही है स्किल हब, तो युवाओं को उद्योग के लिए तैयार करने के लिए, रोजगार परक बनाने के लिए कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना। इस पोर्टल का काम है कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना। क्या करना? स्किल डेवलपमेंट करना युवाओं का। तो स्किल डेवलपमेंट होगा तो इसके लिए आपको पता है भारत सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का शुभारंभ किया गया था। कौशल विकास योजना आपकी कब शुरू की गई? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जुलाई 2015 में चालू की गई थी, जुलाई 2015 में, ठीक है। ये योजना चालू की, इसी के अंतर्गत ये आपका, इसका भी उद्देश्य युवाओं को रोजगार के लिए प्रशिक्षण देना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरू किया था। कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। तब से लेके अभी तक इसके चार संस्करण आ चुके हैं। अभी इस समय कौशल विकास, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 चल रही है। अभी केंद्रीय बजट में, इस बार का जो बजट था 2023-24 का, उसमें ये जो है मेंशन किया गया है कि हम प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 लेकर के आएंगे। वैसे धरातली स्तर पे देखा जाए तो ये योजना जो है, पता नहीं सरकार इतना पैसा खर्च कर रही है, इस पे काम क्या हो रहा है पता नहीं चल रहा है। तो इसमें जो है बहुत सारे सिलेबस को जोड़ा जाएगा, जैसे कोडिंग जोड़ा जाएगा, कोडिंग हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसमें सिखाया जाएगा, रोबोटिक्स को सिखाया जाएगा, बहुत सारा सिलेबस में कई सारी चीजों को जोड़ा गया, थ्री डी प्रिंटिंग को लेकर के सिखाया जाएगा, सॉफ्ट स्किल सिखाए जाएंगे। तो मतलब जो इस समय ट्रेंड में है स्किल, जैसे कोडिंग बहुत चर्चा में है, कोडिंग के बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये सारी चीजें जो है इसके तहत सिलेबस में जोड़ी जाएंगी। अलग-अलग राज्यों में 30 स्किल इंडिया जो है आपके इंटरनेशनल सेंटरों की स्थापना करने की भी बात इस वाले बजट में की गई थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है और ये आपको जो है पूरा का पूरा कौशल विकास को लेकर के काम किया जाता है। देखिए कौशल विकास को लेकर जो मंत्रालय है, कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय, नया नया मंत्रालय है, 2014 में बनाया गया है, 14 में बनाया गया है, पहले नहीं था। ये जो प्रधानमंत्री आए हैं तो मोदी जी के द्वारा ही नया मंत्रालय का सृजन किया गया है। एक ही उद्देश्य है कि भैया भारत को स्किल डेवलपमेंट कराना है, उसी के तहत ये योजना आपकी चलाई जा रही है। तो स्किल हब पोर्टल आपका इसी दृष्टिकोण से आपका स्टार्ट हुआ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है। स्किल इंडिया प्रोग्राम को लेकर के इसको डेवलप करना है। इसमें कॉलेज और यूनिवर्सिटी को भी जोड़ा जाएगा, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज को भी स्किल हब पोर्टल के साथ जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े भाई, हाँ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला है आपका भारत के संविधान की जो है अनुवादित प्रति जारी की गई है, और ये अनुवादित प्रति मतलब अपने आप में बहुत रिवोल्यूशनरी कदम कह सकते हैं। वैसे तो ये होना ही चाहिए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हर एक लैंग्वेज में होना चाहिए। तो ये जम्मू कश्मीर की एक जो है आपकी लैंग्वेज है डोगरी। डोगरी के बारे में शायद आप जानते हो, आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं उसमें डोगरी को भी सम्मिलित किया गया है। तो डोगरी में भारत के संविधान का जो है पहला डोगरी संस्करण ये आपका जारी किया गया है 8 अप्रैल 2023 को। ये संविधान की प्रति है, 8 अप्रैल 2023 को जम्मू कश्मीर विश्वविद्यालय है आपका, जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी है। जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी में जो है केंद्रीय कानून न्याय और संसदीय कार्य मंत्री किरण रिजिजू थे। अब तो इनका मंत्रालय चेंज हो गया है, तो किरण रिजिजू जी के द्वारा जो है ये आपका क्या किया गया है, ये संस्करण जारी किया गया है, ठीक है। उद्देश्य क्या है, भारत में संविधान सब लोग पढ़ पाए, इसलिए भाषाईगत जो विविधता है वो उसका बैरियर ना बने, ठीक है। तो भारत की सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण करने में भाषाई विविधता जो है किसी तरीके का बैरियर ना बने, इसी उद्देश्य से है जो है आपका संविधान का पहला डोगरी संस्करण का विमोचन किया गया है, ठीक है। अब डोगरी भाषा के बारे में आप सभी जानते हैं, जम्मू कश्मीर की मुख्य भाषा है आपकी ये, ठीक है। और जो आठवीं अनुसूची की 22 भाषाएं उनमें से एक मुख्य भाषा है। और डोगरी को कब जोड़ा गया, तो एक बार मैं थोड़ा सा आपको आठवीं अनुसूची 2 सेकंड में बता देता हूं। देखिए आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं, टोटल 22 भाषाएं हैं, ठीक है। डोगरी तो वैसे बावनवा नाइन्टी, माफ करिएगा, डोगरी जोड़ी गई थी बानवें संविधान संशोधन में, लेकिन मैं एक बार थोड़ा सा आपको बता देता हूं, जब संविधान लागू हुआ तब इसमें टोटल 14 भाषाएं थी। कितनी थी? 14, ठीक है। इसके बाद इसमें लगातार संशोधन होते रहे, 3 संशोधन हुए हैं और टोटल 22 भाषाएं हो गई हैं, ठीक है। एक तो 21वां संशोधन हुआ है, 21वां के बाद एक आपका 71वां हुआ है और दूसरा आपका 92वां हुआ है। 21वां संविधान संशोधन, 71वां और बावनवां, बावनवां नहीं बानवां, ठीक है, 92। अब इसके तहत कितनी भाषाएं जोड़ी गई हैं, देखिए इसमें अलग-अलग भाषाओं को जोड़ा गया है। 14 के बाद 21वें में एक भाषा जोड़ी गई है जिसका नाम हो गया सिंधी, केवल सिंधी जोड़ी गई है आपकी, ठीक है। और इसके बाद जो है आपकी इकहत्तरवां में तीन भाषाएं जोड़ी गई हैं, तो पंद्रह तीन अठारह, और इसके बाद चार भाषाएं आपकी बावनवां में जोड़ी गई हैं। तो यहाँ पे केवल एक भाषा जोड़ी गई इक्कीसवां में, जिसका नाम है सिंधी, ठीक है, सिंधी। इसके बाद जो है आपकी तीन भाषाएं जोड़ी गई, कोकड़ी, मणिपुरी और नेपाली। यहाँ पे तीन भाषाएं कोकड़ी, मणिपुरी और नेपाली, और चार भाषाएं आपकी बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत बोडो, डोगरी, मैथिली, संताली, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। तो टोटल ये हो गई बाईस, बाईस लैंग्वेज हो गई, ठीक है। तो ये बाईस लैंग्वेज में से डोगरी में भारत के संविधान का जो है क्या किया गया है प्रति को। अब ये शायद देखो अभी जम्मू कश्मीर आपको पता है कि यूनियन टेरिटरी बना है, तो ऐसे में वहां के लोग जो है भारत के संविधान को समझ पाए, क्योंकि जम्मू कश्मीर का अपना अलग संविधान हुआ करता था तीन सौ सत्तर जब तक था, खुद का अलग संविधान था, अपना ध्वज था, सब कुछ था। तो अब वो चूंकि सिस्टम पूरा खत्म हो चुका है, अब वो भारत संघ के, देखो भारत संघ का हिस्सा पहले दिन से है, जब राजा हरि सिंह जी के द्वारा साइन किया गया था विलय पत्र में, पाकिस्तान का अवैध कब्जा वहां पर रहा। तो जो है जम्मू कश्मीर जो आपका है, जम्मू कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी बन चुका है, वहां के नागरिक संविधान के बारे में अवेयर हो चुके हैं, उसे पढ़ सकें, इस उद्देश्य से पूरा का पूरा ये ध्यान रखा गया है, ठीक है। तो ये आपको एक बहुत महत्वपूर्ण Current Affairs है कि भारत के संविधान का डोगरी में पहला संस्करण लॉन्च किया गया है। अब ये भाषाईगत विविधता की तरफ भी सरकार ध्यान दे रही है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सुबह सुबह जो है हम ये आप देख सकते हैं, ये प्रति है आपकी संविधान की। नेक्स्ट, सुबह सुबह संकट मोचन हनुमान जी का दर्शन आप लोग करिए। ये गुजरात में जो है एक प्रतिमा बनाई गई है बजरंग बली की, चौवन फीट ऊंची प्रतिमा है, इसका अनावरण किया गया है। कितनी है? चौवन फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है। कहाँ किया गया है? वहां पर गुजरात में एक जगह है सालंगपुर धाम, सालंगपुर धाम। देखिए अब बहुत ऊंची ऊंची प्रतिमाएं बन रही हैं आपकी लगातार, ठीक है। उनमें से एक प्रतिमा यह है, चौवन फीट ऊंची है, गुजरात में बनाई गई है। और ये 6 अप्रैल 2023 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा इसका क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा उद्घाटन किया गया है, गुजरात के सालंगपुर धाम पे आपकी ये बनाई गई है, ठीक है। पचपन करोड़ रुपए की लागत आई है इसमें। और ये आपको पता होगा यहाँ पे जो है कष्ट भंजन हनुमान जी भी बोला जाता है इनको, क्या बोला जाता है ये आप देख सकते हैं प्रतिमा, घर बैठे आप लोग दर्शन कर लीजिए। ये है कष्ट भंजन हनुमान जी, सालंगपुर धाम पे जो हनुमान जी है उनको बोलते हैं कष्ट भंजन हनुमान, ठीक है। यहाँ पे एक भोजनालय भी चालू किया गया है, कष्ट भंजन भोजनालय, ठीक है। यहाँ पे एक घंटे में बीस हजार लोगों का खाना बनाया जाता है आपका, ठीक है, कष्ट भंजन भोजनालय, ये बड़ा जो है फेमस में चर्चा है। तो यहाँ पे एक भोजनालय है जिसमें एक घंटे में बीस हजार लोगों का भोजन भी बनाया जा सकेगा। तो ये जो है आपके कुछ प्रमुख पॉइंट थे। एक तो सालंगपुर धाम में हनुमान जी की चौवन फीट ऊंची जो है आपकी प्रतिमा अनावरण की गई है। दूसरा जो है ये संविधान का डोगरी भाषा में क्या किया गया है, ट्रांसलेशन किया गया, अनुवाद किया गया, जारी किया गया है। स्किल हब पोर्टल जो है आपका जो है लॉन्च हो चुका है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत। ये विश्व सैन्य प्रवृत्तियां हैं जिसके अंतर्गत सबसे ज्यादा पैसा खर्च करने वाला देश अमेरिका है, फिर अमेरिका के बाद चीन, फिर रूस, फिर भारत। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका ये विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक भारत की रैंक एक सौ इकसठवीं है, टॉप में नॉर्वे, आयरलैंड, डेनमार्क, ये सारे कंट्री हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट आपका ये, ये प्रथम पहली बार जो है आपकी बौद्धिस्ट समिट हुई थी, पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन हुआ था नई दिल्ली में। ठीक है, तो इसमें एक सौ इकहत्तर देशों के प्रतिनिधि और साथ में एक सौ पचास बौद्धिस्ट प्रतिनिधि इसमें सम्मिलित हुए थे। ठीक है, तो ये आपका आज के Current Affairs के कुछ प्रमुख महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। चलिए एक बार जो है ये टॉपिक आप लोग समझ लीजिए। हाँ हाँ, बाईस लैंग्वेज है टोटल के टोटल। क्लियर है, स्पष्ट है। तो Current Affairs के इतने टॉपिक आज के जो है Current Affairs में मैं आपके ऐड करा रहा हूं, बस इनको पढ़ जाओ, रट जाओ, रिवीजन कर जाओ। एक बात बता रहा हूं, जितने बच्चे पढ़ तो रहे हैं पर रिवीजन नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा एग्जाम वाले दिन ये आपका साथ नहीं देगा। डेली का डेली रिवीजन करो, सप्ताह में एक बार रिवीजन कर लो, रिवीजन मस्ट है। कम पढ़ो पर रिवीजन ज्यादा करो, कम पढ़ो पर रिवीजन ज्यादा करो। जो पुराना पढ़ रहे हो उसको अपने साथ लेकर के चलो, रिवीजन करो, अभ्यास करो, है ना, और साथ में आंसर राइटिंग भी करो। रिवीजन बहुत जरूरी है, बिना रिवीजन के काम नहीं बनेगा। ठीक है, तो ये मेरा आप सभी के लिए जो है निवेदन है आप सभी से। ठीक है, चलिए।